नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. हिंदू धर्म में पूजा पाठ और अन्य कर्म कांडों का महत्व है और इनसे जुड़ी मान्यताएँ भी हैं। लेकिन क्या आपको पता है, जब भी हम पूजा करते हैं एक नारियल जरूर रखते हैं। तो इस नारियल का बहुत महत्व है, क्योंकि मंदिरों में नारियल तो चढ़ाया ही जाता है और शास्त्रों में यह भी विधान है कि नारियल को सिर्फ पुरुष ही तोड़ सकते हैं, क्योंकि नारियल को गर्भ से जोड़कर देखा गया है और स्त्रियों के द्वारा इसे फोड़ना बिल्कुल मना है। तो नारियल को माँ लक्ष्मी का प्रतीक भी माना गया है और जब माँ लक्ष्मी की पूजा का समय हो तो नारियल जरूर चढ़ाया जाता है। वैसे कोई भी पूजा हो, कलश पर नारियल रखने का विधान है। अक्सर ये माना जाता है कि पूजा में चढ़ाया गया नारियल जो खराब निकल गया है अशुभ है, लेकिन ये सही नहीं है, क्योंकि अगर चढ़ाया हुआ नारियल खराब निकलता है तो ये बहुत अच्छा है, क्योंकि इसके पीछे भी एक कारण है। नारियल फोड़ते समय अगर वह सूखा निकल जाए तो इसका मतलब है भगवान द्वारा नारियल का प्रसाद उन्होंने ग्रहण कर लिया है और वह नारियल सूख चुका है। आपकी मनोकामना पूर्ण होने के ये संकेत हैं और आपके मन में जो भी इच्छा है वो भगवान पूरी करेंगे। अगर नारियल सही है, कोई खराबी नहीं है, तो नारियल को फोड़कर प्रसाद के रूप में सब में बांट दीजिए। ये करना बहुत शुभ है, क्योंकि देखिए अगर नारियल सड़ा निकला है तो इसका मतलब है कि भगवान ने आपका प्रसाद खा लिया है। अब नारियल अगर अच्छा निकल जाएगा तो भगवान को आप उनके नाम पर फोड़कर आप सब में बांट ही दीजिए, क्योंकि माना जाता है कि जब आप का खराब नारियल ईश्वर ने आपकी प्रार्थना स्वीकार कर ली है। और नारियल का खराब निकलने का मतलब ये भी है कि आपने अगर कोई मन्नत मांग के नारियल चढ़ाया है वो जल्दी पूरी हो जाएगा, कम से कम एक सवा महीने में हो जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने का समय लगता है। तो नारियल को जितने लोगों को बीच अगर अच्छा नारियल निकल जाता है आप प्रसाद के रूप में बांट सकते हैं, उतना ही अच्छा आपकी मनोकामना जल्दी पूरी होती है। तो नारियल अच्छा निकले तो बहुत सारे लोगों के बीच थोड़ा थोड़ा करके ही सही पर बांटे जरूर, और अगर ख़राब निकल जाए तो खुश हो जाइए, क्योंकि भगवान आपकी प्रार्थना स्वीकार कर चुके हैं। लेकिन अब सवाल यह है कि अगर नारियल में अंकुर निकल आए, पेड़ निकल आए, तब क्या होगा? देखिए, अगर अंकुर निकल आए, पेड़ निकल आए, तो इसका मतलब है कि भगवान चाहते हैं आपके घर में कुछ अच्छा हो और होने वाला है। तो जब भी वैसे तो आपको पता है नारियल को श्रीफल कहते हैं, और जब भगवान नारायण ने पृथ्वी पर अवतार लिया था तो माँ लक्ष्मी नारियल का वृक्ष और कामधेनु लाए थे। तो पूजा में नारियल चढ़ाने के बाद केवल पुरुष तोड़ता है, और नारियल बहुत पसंद है भोलेनाथ को भी। तीन आंखों की तुलना शिवजी के त्रिनेत्र से की गई है, जो कि उन्नति का प्रतीक है। तो नारियल में जो अंकुर है अगर वो निकल आता है, इसका मतलब है आपके घर में सात्विक ऊर्जा का वास है, यानी पॉजिटिव एनर्जी। जहाँ का वातावरण अच्छा होता है वहीं पर नारियल में पौधा निकलता है और ये उन्नति का दायक है। वैसे नारियल को आप कहीं पर किसी को दे दें या फिर आप ज़मीन में उसको लगा दें, उससे पेड़ निकल आएगा। और अगर आपने नारियल फोड़ दिया है और उसमें आपने देखा कि नारियल में फल बन गया है, तब तब इसको प्रसाद के रूप में सब कोई खाइए, क्योंकि कहा गया है ऐसा नारियल व्यक्ति के सारे सुखों को प्रदान करता है। नारियल के जो गुदे की तुलना मनुष्य के दिमाग से की गई है, तो नारियल की जटा की तुलना मनुष्य के बालों से। तो ऐसे में ये आप खाएँ जरूर पूरे परिवार के साथ, खूब बरसेगा खुशियाँ। आपकी जानकारी के लिए एक छोटा सा महाप्रयोग। जब आप नारियल फोड़ते हैं, वो अच्छा वाला नारियल जो निकलता है, तो उसमें आपने देखा होगा छोटा सा अंकुर निकलता है, गोल ऐसा छोटा सा रहता है नारियल के आँख के पास, ध्यान दिया होगा आपने। अगर वो साबुत है, टूटा फूटा हुआ नहीं है, तो आपके घर में जो भी प्रेग्नेंट महिला है या फिर जो चाहती हैं संतान, उसको कहिए कि पानी के सहारे निकल जाए, पुत्र संतान की प्राप्ति होती है इस प्रयोग को करने से। हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।